आप देख रहे हैं ओन डेसी टीवी आपका अपना चैनल आपका अपना चैनल अन्दाज बयां गर्च बहुत शोख नहीं है शायत के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बाद अब्साद मिल्च अब्साद मेल्च और शोख लिए तेरे बाद आओज़ बल्लाई मिलिश श्यातान ररजीम और बहुत सी महाफिल का इनकाद होता है उसी में हम आज कुछ अपने मौजू के साथ लेका चलेंगे जो खवातीन के हवाले से भी होगा और फ़रा सा हम रमजान अलमबारक के हवाले से भी उसके नुकाद को शामिल करेंगे जैसा कि पहला आशरा शरू हो चुगा है अल्ला के फ़जल से अल्लाअ disp 먹고 अपने गुनाहों की बख्षिश के लिए कुछ सामान कर सकें तो रह्मत के ऐषरे में हम दाखिल हो चुके हैं और इस पहली तारीक के साथ, रमजान मुबारक के चांड के साथ हमने रहमत के एश्रे में कदम रखा है अलहमदलिल्ला सुम्मा अलहमदलिल्ला पिछली बार वीजिए हमारा रमजानलमबारक वे प्रोगाम हुआ था उसमें यही याद दिहानी कराई गई थी कि रमजानलमबारक का चांद देखते ही हम पर फितरानी की एदाईगी वाजिब हो जाती है चाहे वो जिन्दगी उसके बाद एक मिनट की हो या पूरा महीना नसीब होता है रमजानलमबारक का एक मसल्मान को लेकिन चांद के देखते ही रमजानलमबारक के चांद के तलू होते ही फित्राना हम पर वाजिब हो जाता है और कोशिश कीजिए कि आखरी दिनों के इंतजार के बिना ही आप शुरू की तारीकों ही में किसी भी मुस्तहिक तक वो रिकम अगर खुद पहुँचा सकती है तो ये बहुत अच्छी बात है बजाए कि आप इंतजार करें कि आईद का चांद देखेंगे तो फित्राना हम पहुँचाएंगे और अक्सर ऐसा होता है कि आईद का चांद देखने और नमाज होने तक हम वो रिकम असल मुस्तहिक तक या तो पहुँचा नहीं पाते जा फिर पहुंचा भी देते हैं तो अक्सर ऐसा होता है कि वो शखस उस वक्त फोरी तो पर उसे इस्तमाल में नहीं ला सकता वो दुरूरतमन उसको इस्तमाल नहीं कर सकता तो बहुत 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 है कि हम रमदान मुबारक का चांड देखते ही हम फौरन उसको अपने मुस्तहिक शखस तक पहुँचाने की कोशिश करें तो जो भी आपका निसाब है जिस आलाके में भी आप रहते हैं उस निसाब के हिसाब से आप अपनी अदाईगी का सब इंतजाम कीजिए उसको हिसाब किताब कर लीजिए और उसे पहुँचाने की जल्दी से जल्दी कोशिश कीजिए मेरा ख्याल है कि रहमत की आश्रे में ये एक बेहतरीन तरीका है दाखिल होने के लिए और अल्ला बड़ा महरबान है रहम करने वाला है बेशक और हमारे लिए कुछ आसानिया ज्यादा हो जाती है इस महीने के अंदर तो हम इससे जरूर फाइदा उठाएं अब इस महीने के हवाले से हम देखते हैं तो अक्सर हमारी घरों में जो बेहने होती हैं या हमारी आम रूटीन में है कि अफ्तारी की तैयारी का एक बड़ा जोर और शोर होता है और बड़ा हमें लगता है कि हम रोजा शायद तसकिया नफस के वजए बहुत ज्यादा और बहुत मरोखन और बहुती परतकल्लुफ खाने के लिए और दावतें खाने के लिए शायद महीने को इस्तमाल करते हैं इसी वज़ा से शायद महीना जब खत्म होता है तो पता चलता है कि बजट भी हमारा उथल पुथल हो चुका है कई वो चीज़े जिनके बिना काम चल सकता था बहुता जाब एह स hope काम कर मैं पृटिन वहर रोद हम रूटीनर, समसे, पकोड़े, और बिर्यानिया और बहुत कुछ और रूसी जा सकता और अगर यह चीजें हूंगी तो दस्तरखवान अच्छा लगेगा और अगर नहीं है तो शायद रोजा कból नहीं होगा ऐसी कोई बात नहीं है अगर्मी का महीना है क्योंके रमजान इसो गर्मियों में ही काफी साल से चल रहे हैं तो रमजान के महीने में गर्मी को सबसे पहले मदे नजर रखे कि ये एक गर्म मौसम है वो लोग जो कोई मेडिसन लेते हैं, कोई दवा लेते हैं सुबा उनको निहार्मू जो दवा लेनी होती है अक्सर उसके बाद शुगर पेशिंट्स हैं या थायरड पेशिंट्स हैं इसी तरह से कोई और पेशिंट्स जिनको सुबा खाली पेट कोई दवा लेनी है तो उन्होंने वो दवा लेने के बाद आदे पोने घंटे के बाद उनको बहुत ज्यादा इस बात की तलब होती है कि वो कुछ ना कुछ जरूर खाएं उस दवा के बाद आपकी तलब बढ़ जाती है काफी तो भूग लगती है और वो नाकापले बरदाश्त होती है बहुत ज्यादा तो बेहतर है कि वो लोग जो इस तरह की कोई भी दवा खा रहे हैं या कोई भी मेडिकेशन उनकी हो रही है या इंजेक्शन लेती है या कुछ जो उनने खाली पेट लेना है और रमजान है रोजा भी रखना जरूरी है रोजे फ़र्ज है आगर रोजे रखना भी चाते हैं या उनकी खाहिश भी है डॉक्टर मना करता है या कुछ अगर जान का खत्रा नहीं है तो आप रोजा जरूर रखेए और अगर ऐसी कोई दवा इस्तमाल करते हैं तो कोशिश कीजिए कि उस दवा का टाइम बदल दीजिए क्योंकि रात बहुत चोटी होगी और दिन बहुत लंबा है इसमें और सारा दिन आपको भूगा प्यासा रहना है तो आप उस गोली के बाद या इस दवा के बाद इस दुट आपको तलब है और आपने कुछ खाना है उसके बिना आप रोजा नहीं रख सकते हैं और रोजा बरकराब नहीं रख सकते सारे दिन का तो इसके लिए एक आसान सी रेमिडी है तरीकागार है या कहलें के एक तरकीब है कि आप उस दवा का टाइम बदल कर जिस वक्त आप इफ़तार करते हैं आप उस दवा को कर देए क्योंकि उस दवा के करने के बाद अगर आ पुसलिफ लाकों के हिसाब से वक्ताइम बनेगा तो आप उन घंटों के दौरान दवा के बाद आराम से खुराग खा सकते हैं पानी को पी सकते हैं मश्रूबाद का इस्तमाल ज्यादा कीजिए ताकि सारे दिन के होने वाले पानी की कमी को पूरा करने के लिए जो भी पान जिसम में फातू और मुज़र सेहत किसम के जितनी भी चीज़ें अगठी हो जाती हैं उनको निकालने के लिए साफ पानी एक दवा का काम करता है और सबसे अच्छा है कि साफ सुथा पानी पीजिए बेशक्त एक साथ मत पीजिए क्योंकि इफ़तार के बाद खाली पेट है और आप एकदम से बहुत सा पानी पी लेते हैं तो फिर खुराग की जगा नहीं रहती है पेट में और दूसरा यह कि अक्सर लोगों को पेट में तकलीफ और दर्द की शिकायत हो जाती है और बेसर है कि आप इतनी तकलीफ लें के बाद में क्योंकि आपको फिर से अगले जिनका रोजा रखना है जब पानी ही सिर्फ होगा कहाने पिने की थूसरी कोई चीज अगर खाने कि नहीं गयी है तो ये कीनना आपते लिए मिश्किल हो जाएगा दूसरे जिनका रोजा उसको चलाना आगे तो बेफेटर है कि आप पानी पीचे कूप पानी पीचे तो हमारी बहने भी जो के बहुत ज्यादा खाने पीने की डिशों का इतमाम करती हैं उनसे भी गुजारिश है कि आप घर पी हैं कोशिश किजिए कि बहुत सारी डिशें एक थात एक ही वक्त में दस्तरफ़ान पर जमा करने के बजाए अगर हम तबदील करके रोजाना अगर को जुआ लगती है थे जहाएं तो आप वार्श की डिवाइड के डिजिए बांट लीजी उसको एक की सादा रखिएं में घर में होंदए मैं दो इसके इक दिन सामोसे रख लूजे साथ डाएं और कोशिश कीजिए कि खाना उतना ही बनाईए कि जितना आप उस खाने को इस्तमाल कर सेकें क्योंकि अक्सर अगर इफ्तार में अगर आपने खाना खा लिया है तो फिर सहरी के वक बहुत मुश्किल होता है कि कुछ खाना खाया जाए या बहुत कम लोग होंगी जो पराठा खा सकते हैं या ऐसी तीज को फिर हजम कर सकते हैं एक अदबार तो हो सकता है कि हफते में एक खाली और उसके बाद अगर आप सोई नहीं है और अपने वाक करनी है अपने काम पे जाना है और आपने आके बीच यू पिर तो आप असको हजम भी कर लेंगे लेकिन अगर आपको सहरी के बाद सोना है कुछ देर दो तीन गहंटे चार गहंटे आप सोना चाहते हैं तो बह करशिश कीजिए कि पराठों और चिकनाई वाली चीजों से परहेज कीजिए क्योंकि सहरी के बाद चलने फिरने का काम अगर नहीं है सोना है तो फिर वो चीज हजम होने में काफी टाइम लेती है और अकसर डगारें अपहरा इस किसमी चीज़ें और बहुत सारी मेंदे की तकलीफ्तों में आप मुणला होते हैं तो बेहतर है कि उस वक्त खाना काने के बाद आप या चलते फिरते रहें सोऑं मत दिन में जाकर सोऑं क्या जूहर की नमाज की वक्तिया उसके तो आराम करने के वक्त को या तो तबदील कीजिए या फिर अपने खाने पीने की सहरी की रूटीन को तबदील कर लीजिए कुछ एक कीस को आपको बदलना पड़ेगा इन तीस दिनों के लिए ये हमारे मेदे के लिए बहुत दूरी प्रैक्टिस है मश्च है जो हम करते हैं और इसका मकसद शर्थ यह होता है कि हम जो फुराग का रहे हैं या जो चीजे हम ले रहे हैं रम्दान मुझार के उससे हम सहत हासिल करें ना कि भमारियां ले ले लें और रमजन के बाद वजन या तो बहुत बढ़ गया है या पेट की तकालीव में उबतला हो गए है या कुछ और इस वह प्रोब्लम हो गई है तो भेथर है कि हम थोड़ी सी इत्यात करें थोड़ी सी टाइमिगी को चैंज कर दें तरीक और को चैंज कर दें और खाने पीने में रोजाना समोसे, पकोरे, चार, जईबले, इस तरह की चीज़ों इस्तमाल करने से बेहतर है कि हम रोजाना की बुन्याद पर एक एक चीज़ को उसमें शामिल कर लिया करें इस तरह आपको खुशी भी मिलती रहेगी और लज़ध भी मिलती रहेगी تو ہماری بہنیں بہت محنث کرتی ہیں उनका बहुत सारा वक्त किचन में गुज़र जाता है अक्सर हमने देखा है के जोहर के बाद असर के बाद जो वह शुरू होती है तो समझें कि मगर्ब अक्सर उनकी किचन में ही इनका रोज़ा खुल रहा होता है किचिन ही में उनको जो भी है खजूर का दाना नसीब होता है वहाँ पे और खाने के एक तमाम में तयारी में बहुत सारा टाइम ना सिर्फ खाने पकाने पे निकल जाता है बलकि कुरान पढ़ने का टाइम जो होता है क्योंकि ये कुरान पाक का महीना है قرآن پاک نازل ہونے کا مہینہ ہے مکمل ہونے کا مہینہ ہے تو قرآن پاک کے نزول کے مہینے میں بھی اگر ہم قرآن پاک کی تلاوت نہیں کرتے تو یہ بہت بڑی سعادت ہے جسے ہم محروم رہ جاتے ہیں تو بہتر یہ ہے کہ آپ قرآن پاک کی تلاوت کے لیے وقت نکالیے تصویح کیجئے اور سب سے اہم نوافل سے بھی زیادہ اہم بات یہ ہے کہ ہم قضاء نمازوں کی ادائیگی پر زیادہ زور دیں جتنی نمازیں ہم سب کے لیے کہ ہم اول فرض کا مطلب سمجھتے ہوئے ہم جتنی اپنی فرض نمازیں ہماری قضاء ہو چکی ہیں ہم ہر نماز کے ساتھ یا پھر تراوی کے ٹائم کے اوپر بھی اگر ہم ان نمازوں کو شامل کرتے ہیں تو ہماری سال بھر کی نمازیں تین سو پینسٹھ دن کی جو نمازیں ہیں ان میں سے تیس دن جو یہ ہمیں ملتے ہیں ہم تیس دنوں کے اندر ان میں سے بہت ساری نمازوں کی قضاء ادا کر سکتے ہیں لہذا یہ ایک بہترین وقت ہے بہترین طریقہ ہے جب اللہ تعالی ہماری دلوں کو عبادت کے لیے راغب کر چکا ہوتا ہے شیطان قید کیا جاتا ہے اور اکثر لوگ کہنے میں ایک بات اور بھی کہتے ہیں کہ شیطان اگر قید کر دیا جاتا ہے تو اتنی ساری برائیاں رمضان میں بھی کیوں ہوتی ہیں تو وہ پھر یہی تو ظاہر کرنا ہوتا ہے پروردگار نے کہ شیطان تو قید کر دیا گیا جو ہماری اپنی نفس کی غلامی ہے اس کو بھی ہم شیطان کے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں کام وہ ہوتے ہیں جو ہم اپنے دل سے کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں ہمارے اندر ایک شیطان اپنے وجود پہ بیٹھا ہوا ہوتا ہے جو ہمیں اخصارہ ہوتا ہے کہ یہ کر لو یہ کر لو اور ہم اسے ابلیس پہ ڈال دیتے ہیں تو ابلیس تو تیس دن میں قید ہے اگر ہم اس بیچ میں بھی اگر برائیوں میں مبتلا رہتے ہیں تو پھر سوچئے کہ اس شیطان سے ہمارے اپنے اندر کا شیطان کافی زیادہ بڑا اور کافی زیادہ خطرناک ہے تو پھر اپنے اندر سے شیطان سے لڑیے تسکیہ نفس کسی کو کہا جاتا ہے کہ نفس کی شیطانی سے بچیے نفس کو مغلوب کیجئے نہ کہ اس کو غالب کر کے اور آپ اس کی غلامی کرنا شروع کر دیں تو کھانے پینے کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے کہ خواتین اور ہماری بہنیں ہماری بیٹیاں جتنی گھروں میں کوکنگ کرتی ہیں نہ ہٹ والی اور بہت ساری اور وہ روزانہ کی بیس پر ٹرائے کر کے وہ گھر والوں کو ہی کھانی ہیں ان کو ہی کھلانا ہے اور وہ بھی کھاتے ہیں پسند کرتے ہیں بے شک وہ لذیذ ہوتی ہیں مزیدار ہوتی ہیں لیکن یہ یاد رکھیں کہ وہ بہت زیادہ ہیوی بھی ہوتی ہیں اور ان کو پھر آپ نے ایک ایک چمچ تو ٹرائے کرنا نہیں ہم تو پھر ایک ایک پلیٹ پورا بھر کے کھانے والے لوگ ہیں تو آپ کوشش کریں کہ اس کی اتنی زیادہ quantity نہیں ہونی چاہیے کہ وہ اب ختم ہی کرنی ہے اگلے دن پر رکھی نہیں جا سکتے کئی لوگوں کے گھروں میں ہم نے دیکھا کہ ہم تو فریج میں رکھا ہوا آپ کھانا نہیں کھاتے پھر آپ فریج کیوں رکھتے ہیں گھر کے اندر اگر آپ کو فریج میں رکھی کوئی چیز استعمال ہی نہیں کرنی ہے تو بہتر ہے کہ آپ فریج والی جگہ بھی کھالی کر دیں اور وہ فریج کی قیمت جو ہے اس کو بھی بچا کر آپ بہتر ہے کہ کہیں خیرات کر دیں وہ زیادہ اچھا ہے کیوں آپ نے کھاؤں کا اتنا بڑا لائک کہ وہ پورا کمرے جتنا آدھے کمرے جتنا وہ سٹورج کیا اور پھر بعد میں آپ نے اسے کھوڑے ہی میں پھینک دینا ہے تو بہتر ہے کہ وہ کھانا افطار کے ٹائم ہی میں اگر آپ کہیں بھیجوا سکتے ہیں آپ کے گھر کے آس پاس کہیں مسجد ہے یا پھر آپ کے آس پاس میں گھر ہیں جو لوگ ایک دوسرے سے کھانے وغیرہ کی چیزیں تبادل کرتے رہتے ہیں تو بہتر ہے کہ پھر یہ چیزیں ایک دوسرے کو بھیجوا دیا کیلئے تاکہ دوسرا بھی آپ کے اس افطار کے سواب کے اندر شامل ہو سکتا ہے اور بیچہ کھانے کھلانے کا یا پانی پلانے کا بہت بڑا عجر و سواب ہے اللہ تعالیٰ کی جانب سے کیونکہ یہ ایک انسان کے بنیادی ضرورت ہے کھانے پینے کے بینہ آپ جی نہیں سکتے دن میں تین بار نہیں دو بار تو ہر انسان کو خراب کی ضرورت ہوتی ہے تو آپ اتنا ہی کھانا اپنے دستر خان پر بنائیے سجائیے رکھئے اور پیش کیلئے جتنا کھانا سب لوگ کھا لیں یا پھر جتنا کھانا اس وقت سر رو کر ختم ہو جائے وہاں پر اور اتنا ہی اپنے پاس رکھئے جتنا آپ نے فوراں اگر آپ نے سہری نہیں بنانی ہے اور وہ چیز ہی استعمال کرنی ہے تو اس وقت آپ رکھئے بہتر ہوگا کہ ہم اس کھانے کو سہری تک کے دورانیے میں ختم کر لیتے ہیں استعمال کر لیتے ہیں یا کسی کو پہنچا دیتے ہیں تو یہ زیادہ بہتر ہوگا بجائے اس کے کہ ہم اسے کھوڑے دان میں اٹھا کر اس میں ڈال دیں اور بعد میں کہیں کہ اوہو اب ٹائم بھی ضائع کیا اس پہ آپ نے پیسہ بھی ضائع کیا اور آپ نے محنت بھی کی اس کے اوپر اور پھر رسک کا زیام بھی وہ گناہ بھی آپ کے کھاتے پہ آ گیا تو بہتر ہے کہ ہم کھانے پینے کی چیزوں کو ضائع کرنے سے بچیں اور جتنی کھانے پینے کی چیزیں بچتی ہیں اگر کشک فارم میں ہیں پھر تو بہت اچھا ہے کہ ڈرائے فارم میں آپ کسی کو بڑی آسانی سے بجوا سکتے ہیں اس کے ساتھ ابھی ہم ایک چھوٹا سا وقتبا لیں گے وقتبا کے بعد دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے ہمارے ساتھ بھائی بھائی سوید موپیر سیید محمد باقش حشمی اور اکتئے ہیں جب ہم خود بھائی بھائی سوید کیاک کھانے پیر جائے بھائی بھائی سوید سوید محمد بھائی سوید جب ہم این فرانس انہوں نے فرانس کے ساتھ بھائی بھائی سوید प्रवे繁alen कर दो ब्रवें भाइब दो भाइबाइस्वीट 1904-1904 है प्रवेंगाइ भाइबादस्टरी पाकिस्तने syå अपिस्टनेश प्रेवारी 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 प् कि नайнतार का जार्रावाइ रॉटर लॉट कि नॉट इ होज़ू कि रॉट ऑो जुट Dad मैंीर्ण ॉब कि बढ भकूब कई बजय अजरूदीज भाई भी बचूब को जूएज अचूब भाईस, में भाई बधय मुटना ज उपकिस्तने मुटने जब भाईसा बूहे लुटका लूटता अचुत स Ain哦-Nalba, जगों साथना प्रॉपस, शवाइने हुई्सप्ना वर रॉपस्वा, भॉछने हुईंगे लगाइन सालेट, ये प्रॉच्ष अवाइने हुईने हुईते उपने जपने का सालेत, खूब माइ ब्दा बाल्पी तो Are The Tued कि लगतम तो बीजस्तों कि बीक्रोब लिजस्तों कि तो जाए्टे कि भीक्षित् looking in you बीजस्तों कि लगत愉ई, कि लूद स्सक्रीओ स्सरीओ कि देत्वास्तों प्øрушत कि कि लूदा झाल, ma souha Gold Kолод Des, कर दो कर दो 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 है आप्यू है स्वेसे इट आपलोपीछों यूप्र गर्याटन यूजिस विस विस दृप धूम टीक्साइए झुछ प्राइब टॉप्क ए lack हुआ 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 हु there are many payment moves like back transfer, cash on delivery, paypal and credit cards please visit on desi site.com thank you hey everyone this is Bushra I like shopping on desi site.com thank you hello everyone my name is Zubair and I'm learning fashion designing in France apart of this I'm learning Asian trending clothes as well guys cause of my busy schedule I didn't have a time to do shopping but now I'm so happy because of on desi site.com to manage the whole week's study it's too difficult and the work of the weekend is very difficult for me to make sure how to manage the whole grocery store but desi sites.com has been easy for me and now I'm sitting at home just one click everything I want and desi site.com has been easy for me and my life is easy for me its thing so that, the result of this we have been using our food the food the first week we really still use the food so that we have to worry about how to stay? how to stay? how to stay in the day? how to stay alive? so that every day कि तोर पे एक दर लग रहा होता है कि मैं रोजा पूरा गड़ सुकूंगा या नहीं लेकिन जैसे ही आप नियत करते हैं और रोजे में दाखिल होते हैं यकीन कि लिए बेपना सब्र देता है सुकून देता है आपको और पिर इन कुछ दिनों के गुज़र जाने के बाद खाना मौजूद है लेकिन आप नहीं खा रहे आपने तमाम वो हलाल काम भी रोख रखे हैं जो के आम हालात में बिर्कुल जायज हैं हलाल हैं लेकिन रमजान में अल्ला के हुक्म पर और सिर्फ अल्ला की रजा के लिए आपने उनको रोख रखा है तो यह चीज़ आपको देने लगती है एक रुछानी लखत मिलने लगती है आपको तो लखते काम ध़न से ज़्यादा अगर हम लखते अबादात लें और आमाल लें तो यह ज़्यादा बहतरीन अमल हैं क्योंकि हमने अक्सर देखा है कि खाने पिने के ज़्यादती की वज़ा से अक्सर हम बेहन को देखते हैं कि वो उच्ष नहीं पाते एक तार के वक्ति इतना खा लिया है या पी लिया है अमारे भाईों को ज्यादा ये प्रब्म होती है बेहनों से ज्यादा कि वो नमाज कजा होने लगती है या तरावीनी पर पारे हैं या उसके बाद उनका उपना मुहाल हो गया ये सहत के हवाले से तो ही लेकिन दीनी लिहाद से भी आपको परिशानी देता है और आप अफसोस होता है बाद में जो हम उसके अखित से निकलते हैं कि उस वक्त थोड़ी सी बत्याती की वज़ा से या थोड़ी से बस्यार खोरी की वज़ा से आपने अबादत का बहुत चाया कर दिया या आपने तकलीफ मोल ले ली कोई ना कोई तो बहतर है कि हम सब कुछ हलाल चीजों में से खाएं पी इंजॉय करें लेकिन इतना उसको अपने उपर ला दे नहीं कि हम अपने वेट को कंट्रोल में नहीं रख सकते या फिर हम उसकी वज़ा से इबादात को या हम गुनूदगी में चले जाते हैं नींद आने लगती हैं हमें बहुत ज़्यादा तो इन चीजों का इत्यार क्या कीजिए क्योंकि आपकी सहत सिर्फ आप के लिए नहीं आपके पूरे घ्राने के लिए आपके पूरे खानदान के लिए बहुत एहम है तो जब आप सहत लोगों तक महदूत नहीं है आपके साथ आपकी माबाब, बेहन भाई, बीवी, बच्चे, दोस्त, एहबाब, सब कहीं न कहीं मुंसलिक होते हैं, आपके साथ जुड़ेवे होते हैं, और आपसे महबत करते हैं, और वो चाहते हैं कि आप सहत मन रहें, इसी तरह से अल्लाह भ जहाए हैं, और आप उसको नम्कीन चीज़ों की तरह हर वक्त, हर वक्त कुछ लोगों को आदद होती है, या तो उनको तल्ब होती है, दो चीज़े हैं, या पिर वो शौक्या खाते हैं एक हो तो शौक्या खाने वाला और ज्यादा तर वो भुद डावट दे रहा है, अप अगर फूट में जाते हैं तो फूट में बहुत सारे फूट हैं जो मीठे हैं और अगर वो उसका नेमल बदल बनते हैं तो कोशिश की लिए कि मीठे में केक पेस्ट्रियां और चॉकलेट और रिस्ता की चीज़े खाने से जो आपको वेट आप बहुत बुटॉन कर देंगे उसकी जगा आप फूट को लें और हेलसी डाइट को लें और अपनी चार्ट का इस्तमाल आम तोर पे हम दस्ताफ़ान पर जरूर करते हैं तक्रीम हर घर में रोजाना शायद साल भर में इतना फूट कहीं नहीं खाया जाता जितना रमदान मुबारक में फूट चार्ट बन अगर आप नैचरल फॉम में उसको इस्तमाल करते हैं अपने जूस को अगर नैचरल आप ने रखा है उसमें कोई और मीठा नहीं डाला है तो वह बहुत अच्छा है आपके लिए यसी तरह से अगर आप उसको फिर किसी और चीज़ में पाई बगरा बना लेते हैं या आप उसको केक में इस्तमाल करते हैं और दूसी चीज़ों में फिर वो हैवी हो जाते हैं फिर रखित उनके साथ प्रीम भी शामिल हो जाएगी उसको बहुत हैवी हो जाएगा और चीनी भी उसमें काफी ड़ती है तो कोशिच किजित को सिहत मन दाइरे के अंदर इस्तमाल करें और भिर थे हम उसको दोहराइंगे कि खाने पीने की तीज़्ों को जाया हम मत कीजिए हैं खाने पीने की हम कई बार ऐसी होता है कि केक अगर हमें एक केक की जुरूत है पांच लोगों के लिए तो हम इतना बड़ा मोल बना लेते हैं, उसको इतने बड़े पैन में बना लेंगे कि उचे तकरीबन दस टोग खा सकते हैं, ज़रे पांच टोगों की जुरुत थी अगर उन सब ने वो खा लिया है, तो भी वो हैवी हो गया, उनके लिए नुकसान दे हैं शियर के हावाले से, कि उनुने बहुत ज़्यादा ओवरीटिंग खर लिया है, बहुत ज़्यादा खा लिया है उसको, तो उसको पचाने के लिए भी, उनको उतनी मिहनत करनी चाहिए उतनी exercise करनी चाहिए, उतना काम करना चाहिए, जबके ऐसा नहीं होता अमूमन बच्चे नौजवान या काम से आया वा ठका हरा इंसान जब बाता है तो उसमें इतनी हमत नहीं होती है कि वो अब एक दो ग्रिंटे एकसरसाइस करके जो उसने फालतू के एक पेस्ट्री खार लिए उसको पचाने के काम में भी लगेगा तो ये उसे बहुत ठका देने वाला अमल लगता है तो इससे कहीं ज़्यादा आसान और बेहतर सरीका ये है कि हम छोटे पीसेज में छोटी क्वांटिटी में कोई चीज सर्व करते हैं या सर्विंग बॉल है वो हम छोटा कर देते हैं तो वो इंजॉय तो करेगा और दूसरी बात ये है एक सबसे एहम बात इसी से चुड़ी वी कि खाने को ज्यादा से ज्यादा चबाईए ये डॉक्टर्स ने एक मानी वी मुस्तरत बात है कि वो हमेशा इस बात को एहमियत देते हैं कि खाने को आराम से खाईए, सुकून से खाईए और खुप चबा के खाईए हमारे फ्रांस में तो अक्सर डॉक्टर्स जबात का आपको सलाह देती है कि तीज से चौनतिस बार एक न्वाले को जूरूँग चबाईए कमसकम एक नवाले को 30-34 बार चुबाया जाना चाहिए कि वो पानी की फॉम में खुद बो खुद आपके अंदर उतरे बजाए इसके कि आप हलक से अपना नवाला उतारते हैं वो खुद बो खुद इतना लिक्विड हो जाता है कि वो खुद आपके अंदर उतरता है और यूँ वो मेहनत आपकी आंतों को नहीं करनी पड़ती जो आपके दांतों को करनी चाहिए तो दांतों वाला काम दांतों से लीजिए और आंतों वाला काम आंतों को करने दीजिए जब दान्तों का काम हमारी आंतों को करना पड़ता है तो यकीन कि बहुत तकलीफ होती है बहुत ज्यादा लोगों को अफसर पेट दर्द की शिकायात या पेट से मतालिक जितने भी अमराज हैं वो उन्ही लोगों को ज्यादा सहने पड़ते हैं जो जल्दी जल्दी लुप में बड़े बड़े लुप में बनाते हैं जल्दी जल्दी खाने की कोशिश करते हैं टाइम बचा रहे हैं जल्दी जल्दी चलते फिरते दौरते भागते और फटा वट अंदर फैंकने वाला वो खाते हैं नहीं वो फैंक रहे होते हैं अपने अ फैंकते जाएए, कोई फरक नहीं पड़ता जितना आपको अंदर खाना फैंकना है, लेकिन अगर आपको खाने से सहत हासिल करनी है, खाने से मज़ा लेना है, इंजॉयर करना है खाने को, तो फिर आप छोटा नवाला बनाईए हमेशा, बच्चों को भी देखिए, कि वो अकस कोटा लुपा बनाईए, मुँ में रखेने के बाद उसको अची दरा से चबाईए, चबाने के बाद उसको अंदर जाने दीजिए कि वो खुद पाखुद अंदर जाए, बज़ए कि आप उसको अंदर की तरफ दखे लते हैं नवाले को, यह बार बहुत इंपॉर्टन है, और इसके लावा इस वक्ट क्योंकि जैसे गर्मी है तो कोशिश कीजिए, अगर सालन बनाते हैं तो शोर्बे वाला बनाईए, और अगर सालन नहीं पसंद करते हैं लोग उस वक्तार की टाइम के आप सालन के बजाए को यूसी चीज़े रखते हैं, तो सूप जरूर को कि कि यह बी किस्म है के वह शोर्बे की किस्म है एक बाति डाखिल होटी है ऎसने के लिक्ट 획दर होती है और आपका पेट भी बहरता खांधे हैं लेकिन आप इसको टो एन्जॉआ भी करते हैं मजा भी आता है आपको खाने पिने में होगाँ साइक ब्रूद जावाह में हम तो कि जैसे प्याज लसन टमाटर बून कर डालते हैं तो सूप में ये फर्क आ जाएगा सालन के बज़ाए कि आप उसमें साबत जो भी चीज़े हैं पानी में डालकर उसको अच्छी तरह से बॉयल करने के बाद चाहे तो चाहे तो अगर आप फिलिंग चाहते हैं में चबाने की वो भी आपको बहुत मज़ा देती है तो आप इस यह ना सोचे कि हम सालन जरूरी है कि अब प्यास सुर्ख की जाएगी लसन सुर्ख किया जाएगा उसको अच्छी तरह से बून बून कर उसका फाइदा जला देना है उसके बाद आपने खाना है थोड़ा सा हम बड़े गरीब लोग हैं आप क्या हर वक्त मुर्गियां भूनना बता रही होती है और पिज़े बनाना बताती है और ये बनाना बताती है और वो बताती है तो भाईयो बात यह होती है कि ये खाना वही चीज़े हैं जो हम आवाम तोर्पे खाते हैं क्या आप रुजणा आम तो पर गोश्ट चाहिद मुश्किल लगता है पकाना चिकन तो आम तो पर हर जगा अवेलेबल भी है और हम लोग बड़े चोटे सब्सको शौक से खाते भी हैं तो चिकन के जरीए वो सारी फीजे बन रही होती है आप पूरी मुर्गी नी डाल दे आप आदी मुर्गी ड टेस्ट पैला पैदा करना है आप तो वह सबजी में डाल में आप उड़ा सा चिकन पाउडर मिलते हैं जबा घर में रखा होता है तो थोड़ा सा अगर भी डाल देते हैं तो बड़ा अच्छा मज़िदार सा टेस्ट उसका आता है तो यह मत सोचा की जिए इतना इसासे कम पैसरी में जाने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है कि जो लोग यह डिशिस बना रहे हैं को बहुत ही करोड़ पती लोग हैं जो यह बना रहे हैं यह आम तर पर खाने पीने की चीज़ें हैं वही मिर्च मसालें हैं वही सब कुछ है कि जिसको हम थोड़ा साथ अलब तरीके कि पूदी से हम इसक्काल करते हैं पकाते हैं जहरी बात है आप किसी चीज़गों पानी में डालते हैं तो वह अऊवालेंगे तो जो घृणे तो यह했는데 का पहले कूं सी चीज दालनी है या उबालनी है या रोस्ट करनी है बूननी है वो तरीके कार या पर जिस बरतन में आप पका रहें ये भी याद रखें कि पकाने वाले बरतन का भी जो टेस्ट है वो भी उस चीज़ में आता है और मैंने तो यहां तर देखा है आप किस इंधन के उपर बना रहे हैं गैस की चुले पे बने वे खाने का टेस्ट बिलकुल अलग हो जाएगा इस तरह से जो लकडियों पे बनाती हैं वो अलग हो जाएगा इसी तरह से जो लोग बिजली के चुले इस्तमाल करते हैं का टेस्ट अलग हो जाता है तो जस चीज को भी जिस इंधरं को भी आप इस्तमाल कर रहें उसकी कुछ नो कुछ हमक या उसकी जो समेल होती है या उसका जो एक आरोमा सा होता है वो उन चीजों में आ रहा होता है यह बिलकुल इसी उसका जो आरोमा है वो सारे का सारा आपके खाने में आ जाता है आपको बार्बी क्यु टेस्ट मिल जाता है तो आप यह दुख रखे जिस टेस्ट को लेने के लिए आप अलग से अगर बार्बी क्यु रहे हैं वो ज़ूरी काम नहीं होगा लेकिन आपने उस टेस्ट को उस दूएं को वह तक पहुंचा दिया तो आपने वह एपने वह स्मोक का जो टेस्ट अवो ले लिया। इसी तरह से जिस चुले पे आप खाना बना रहे हैं जिस तरह के इंधन पर बना रहे हैं अगर आप गोबर वाले जो हैं उपले जो होते हैं उसके साथ अगर आप बना रहा है खाना तो जो ही जो हृज है अगर dona रहे हृती है उसी तब साथ तक फ़जा रही होती है इसी तरह से खानों में भी जूरी नहीं है कि आप वही रूटीन वाला हमारा पाकिस्तानी तरीका है या इंडिन तरीका है कि हम मसाले पीस पीस कर और उसको भून भून कर जला जला कर हमने उसको इस्तमाल करना है नहीं थोड़ा सा टेस्ट इंटरनेशनली अब हम लोग टीवी देखते हैं या नेट के जरीए यूट्यूब के जरीए हम हर चीज़ देख रहे होते हैं हम रोजाना ने तरीके डिवलप कर रहे होते हैं तो खाने में भी अपनी तरीके को अपनी लज़ज़त एक काम और दहन को थोड़ से डिवलप कीजिए और अगर आप हमेशा भूने वे खाते हैं तो कभी उबलावा खा कर देखिए कभी कभी कोशिश के लिए कि आप स्टीम करके देखिए उसका एक बड़ा मज़ेदार सा टेस्ट होता है इसी तांसे आप कभी रोस्ट करके देखिए हो आपको मिज़ा देगा और अच्छा लगेगा और cooking shows के उपर गुसा निकालने के बजाए बलके आपको शुकर गुजार होना चाहिए कि जब हम लोग school time में थी तो मुझे याद है कि हमारे पास इतनी opportunity नहीं होती थी कि हम कहीं जाकर special classes लेकर आएं घर से भी इतनी permission नहीं होती थी तो अगर उस जमाने में हमारे पास internet होता, youtube होता, ये टीवी पे सारे cooking चोज होते तो शायद उस वक्त हम बड़े top के chef बन चुके होते लेकिन उस वक्त हमें यह असानिया नहीं मिली है आज हमारे पास, हमारे बच्चों के पास यह असानिया मौजूद है तो सीखा कीजिए, सीखने में कोई बुरी बात नहीं है अपने दस्तरफान को हमेशा हरे भरे रखे सबजियों के जरिए, सबजियों वाले मुखानों के जरिए, fruit के जरिए रखे फूट आपको oxygen भी देते हैं और इसके लावा आपको बिल्कुल उसके अंदर कोई ऐसी चीज नहीं जो अंदर जाके जमा हो जाएगी, बैट जाएगी, मोटापे क्या वज़ा बनेगी या निकलेगी नहीं आपके वजूद से, वह आपके वजूद को ताकत देकर निकलता आपके वजूद थे, तो खाने पीने की चीज़ों में या खाने पकाने की चीज़ों में फुड़ी से वराइटी पैदा कीजिए, और नया नया टेस्ट शुरू में शायद आपको थोड़ा सा आजीब सा लगेगा, लेकिन बहुत अच्छा लगेगा जब आप उसको ये सो आप अपने कुछ ना कुछ थोड़ी से स्टाइल में फर्क लेकर आएंगे, इस रहमत के अश्रे में रहमते समेट के नेकी कीजिए, नेकियां बांट के और दूसरों से दुआएं लीजिए, और बांटने का अमल जो बहुत आसान है कि आप बांट के, बांट कर बढ़ता ह तो यकिन करче कीजिए कि वो अच्छी तीजा आपके लिए अच्छाया ही बढ़ाती है अच्छाया ही वापिस आप की तरफ लेकर आती है को अच्छाया फैलाइए, दौईएं लेडिएए, दौईएं देएए और अमली तॉर पर जोग के काम आने की पुशिश कीजिए, ब जो अगला फता आ रहा है उसमें हम फ़र से नहीं मौदुवाद के साथ आपके सामने पेश करने की कोशिश करेंगे कि हम अपने प्रोग्राम में पुड़ती ऐसी चीज लेकर आएं जो रमजान में मजभी हवाले के साथ सब्समाजी हवाले से भी हमारे आप सब के काम आने वाली बात हो और हम उस पर अमल करने के बाद कुछ रिलीफ में सुस करें बहुत शुक्रिया आपकी तौज़ों का अपनी दौ़ाओं में याद रिखिए का आपके साथ फिर मुलाकात होगी एक ने मौदु के साथ अलाहाँ आपके साथ अलाहाँ देंगाे रिखिए真的 वालाहाँ आपके साथ आपके साथ आपके साथ आपके साथ इन बात्र के साथ झाल झाल